देखिए एक इंटीग्रल पे बेस्ड क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? If the integral cos 8x plus 1 upon cot 2x minus tan 2x dx a cos 8x plus k। Question अगर ध्यान से देखें तो ये हाफ एंगल फॉर्मूले से आप ऐसा लिख सकते हो। पहले अलग से इसी को सॉल्व कर लीजिए। One plus cos 8x upon cos 2x, ये डायरेक्ट वैसे याद रखिएगा cot x minus sin x, this is cos 2x upon sin x into cos x होता है। टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड कर दो तो finally two times of cot 2x होता है। यानी आप चाहें तो जो लिखा हुआ है cot 2x minus tan 2x, तो पहले तो इसको हाफ एंगल से लिख सकते हैं two cos square four x, और इसको लिख सकते हैं two times of cot four x। एक कैंसिल, एक cos भी कैंसिल, तो आपको मिलेगा cos 4x into sine four x। Two का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड कर लीजिए तो साइन एट एक्स। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको एक तरह से question one by two sine eight x के इंटीग्रल को बोला। सोचिए अगर आपको डायरेक्ट कंसेप्ट याद है तो आप कितना ज्यादा टाइम सेव कर सकते हो। साइन का क्या होता है कॉस एट एक्स, एट और आएगा तो ए पूछा है आपसे तो ए की वैल्यू हो गई minus of one by sixteen. Note करिए।